Aryan Khan ड्रग्स मामले में कल ncb की team ने एक बहुत अहम शख्स से पूछताछ की। इस शख्स से ये पूछताछ लंबी चली, कम से कम सात घंटे की ये पूछताछ थी। सबसे बड़ी बात, ये जो शख्स था ये cruise party में मौजूद था और जिन लोगों को इनिशियली डिटेन किया गया था उनमें भी शामिल था। बाद में इसे छोड़ दिया गया था, लेकिन अब फिर से पूछताछ के लिए बुलाया गया है, क्योंकि इसी व्यक्ति के लिए कहा जा रहा है कि Aryan को cruise party पर इसी ने बुलाया था। प्रतीक गाबा ये शख्स है जो cruise party में मौजूद था और प्रतीक गाबा से ही कल ncb की team ने पूछताछ की। प्रतीक गाबा से पूछताछ इसलिए की क्योंकि उसके एक दिन पहले ncb की team ने Aryan के ड्राइवर से पूछताछ की थी और ड्राइवर ने अपने स्टेटमेंट में खुलासा किया था कि घर पर Aryan, अरबाज, प्रतीक गाबा और एक और शख्स था। ये चारों पहले मन्नत पर थे और वहां से ये मर्सिडीज से cruise के टर्मिनल तक आए और मैं ही इन्हें छोड़ने गया था। प्रतीक गाबा भी उन लोगों में था जिन्हें डिटेन किया गया था। जैसा कि ncb ने बताया कि उन्होंने चौदह लोगों को इनिशियली डिटेन किया था, लेकिन बाकी छह लोगों के पास कुछ मिला नहीं था, इसीलिए उन्हें छोड़ दिया गया था। तो उन्हें छोड़ दिए गए छह लोगों में से प्रतीक गाबा एक था जिसे फिर से बुलाया गया। आपको बता दें कि प्रतीक गाबा का नाम हम पहली बार नहीं सुन रहे हैं, बल्कि नवाब मलिक ने भी जब ये बयान जारी किया था कि ncb की team ने तीन लोगों को जाने दिया, उन तीन लोगों में से एक नाम प्रतीक गाबा का भी था। और अब ये बात कई बार इसका नाम आ चुका है कि प्रतीक ने हमें cruise party पर इनवाइट किया। तो अब प्रतीक से ncb ने ये जानने की कोशिश की है कि क्या प्रतीक को पहले से ही पता था कि इस cruise party में ड्रग्स का इस्तेमाल होने वाला है, क्या इसीलिए Aryan khan को प्रतीक ने बुलाया, क्योंकि कई सारे इल्ज़ाम ये भी कहे जा रहे हैं कि Aryan को तो प्लांट किया गया, वहाँ पर फंसाने की नीयत से ही ये सारी प्लानिंग की गई थी। तो इस चीज़ का खुलासा भी इस प्रतीक गाबा नाम के शख्स से बातचीत होने पर ही होगा। प्रतीक गाबा इंस्टाग्राम पर एक्टिव थे, लेकिन अभी ड्रग्स मामले में नाम आने के बाद उन्होंने अपना इंस्टा अकाउंट बिल्कुल प्राइवेट कर दिया है।